हेलो फ्रेंड्स, मैं उदित आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में उत्तर प्रदेश स्पेशल जीके लेकर आया हूं। उत्तर प्रदेश में आयोजित होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। खासकर UP police constable, UPSI, UP RO ARO, UP PCS या फिर कोई भी एग्जाम हो यूपी में, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एग्जाम से पहले इस वीडियो को देखकर जाइएगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ से बहुत हेल्प मिलने वाली है। आपका रिवीजन भी हो जाएगा और जो क्वेश्चन नहीं आते हैं वो सारे आपको आने लगेंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, राजधानी लखनऊ है। आप सबको पता है इसको नवाबों का शहर कहा जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था? 24 जनवरी 1950 को। और लखनऊ को आप मैप में भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो देख रहे हैं मैप में भी आपको पूरा मैप के माध्यम से भी मैं यहाँ पर दिखाऊंगा। क्षेत्रफल कितना है टोटल? तो दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर यूपी का टोटल क्षेत्रफल है। टोटल जिले कितने हैं? टोटल 75 जिले हैं। कितने डिवीज़न हैं यानी मंडल कितने हैं? टोटल 18 हैं। जनसंख्या कितनी है? जनसंख्या लगभग उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। देखिए राज्य चिन्ह हम देख लेते हैं, जैसे राज्य प्रतीक क्या है, तो एक धनुष बाण और आधार में दो मछलियाँ। फोटो में देखिए आप देख सकते हैं यूपी सरकार का ये लोगो है, ठीक है, राज्य प्रतीक है ये। यहाँ का जो राज्य पक्षी है वो है सारस क्रेन, फोटो में आप देख सकते हैं। इसके अलावा राज्य पशु फ्रेंड्स ये बारह सिंगा है, आप फोटो में भी देख सकते हैं। राजकीय वृक्ष है अशोक, राजकीय पुष्प है पलास और राज्य खेल है हॉकी। चलिए देखिए फ्रेंड्स, यूपी का जो नाम है वो बदलता रहा है। देखिए 1836 से इसका नाम उत्तर पश्चिम प्रांत हो गया और उत्तर पश्चिम आगरा और अवध प्रांत 1877 से इसका नाम हुआ। इसके अलावा संयुक्त प्रांत आगरा और अवध इसका नाम 1902 से हुआ, फिर संयुक्त प्रांत कहलाने लगा 1937 से, और भी 24 जनवरी 1950 इसका नाम क्या हुआ? उत्तर प्रदेश। तो ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न यहाँ से बनते हैं। फिर राजधानी के बारे में देख लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है 1836 से आगरा हुई थी, फिर साथियों प्रयागराज हुई अठारह सौ अंठावन से, फिर आंशिक राजधानी 1921 से लखनऊ बनी थी, फिर 1935 से इसको पूर्णतः राजधानी बना दिया गया लखनऊ को, तो ये याद रखिएगा 1935 से। और राज्य का विभाजन कब हुआ था? 9 नवंबर सन 2000 में उत्तर प्रदेश के 13 जिलों को अलग करके उत्तरांचल, वर्तमान में इसका नाम उत्तराखंड हो गया, इसका गठन किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के कितने जिले आते हैं? टोटल 8 जिले आते हैं। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी नेशनल कैपिटल रीजन कौन कौन से? मेरठ हैं, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर और शामली।
देखिए, उत्तर प्रदेश के ऐसे मुख्यमंत्री जिन्हें भारत के प्रधानमंत्री बनने का गौरव प्राप्त हुआ है, तो चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह। उत्तर प्रदेश विधानसभा के ऐसे अध्यक्ष जो मुख्यमंत्री भी बने, तो राइट आंसर है श्री बनारसी दास और श्रीपति मिश्र। तो ये भी आपको जरूर सारे क्वेश्चन याद रखने हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर काफ़ी सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए हैं, आप देख सकते हैं, और ऐसे क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में मोस्ट इंपॉर्टेंट कई बार रिपीट हुए हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? तो 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 26 फरवरी 1969 तक। राज्य विधानमंडल यहाँ पर द्विसदनीय है, विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो विधान द्विसदनीय का मन, आ, मतलब क्या होता है कि विधानसभा भी रहे और विधान परिषद भी जिस राज्य में हो वहाँ पर उसको क्या कहते हैं, द्विसदनीय विधानमंडल। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर लोकसभा की सीटें टोटल 80 हैं फ्रेंड्स, जो कि भारत में सर्वाधिक, किसी राज्य में अगर सर्वाधिक लोकसभा की सीट है तो उत्तर प्रदेश में है। राज्यसभा की सीटों की संख्या है 31। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक बार विधानसभा अध्यक्ष कौन बने? तो श्री आत्माराम गोविंद खेर, केसरीनाथ त्रिपाठी, ये दोनों तीन तीन बार जो है विधानसभा अध्यक्ष बने थे। विधानसभा में कुल कितनी सदस्य संख्या है यहाँ पर? टोटल 403 है। विधान परिषद के कुल सदस्य कितने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा 100। पहली बार विधानसभा कब गठित हुई? जुलाई 1937 में पहली बार विधानसभा गठित हुई थी। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला राज्य कौन सा है? तो प्रयागराज है। यहाँ पर टोटल 12 सीटें हैं फ्रेंड्स। ठीक है, सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला राज्य। सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट, यहाँ पर दो दो सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश की पहली केंद्रीय जेल कौन सी बनी थी? तो बरेली। नेक्स्ट है, राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? पंडित गोविंद बल्लभ पंत, ये जो है यूपी के पहले प्रथम मुख्यमंत्री थे। राज्य के प्रथम उप मुख्यमंत्री ने डिप्टी सीएम कौन थे? चौधरी नारायण सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य और देश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? सुचेता कृपलानी, ये आप देख सकते हैं फोटो में। और राज्य और देश की पहली महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू, उनको भारत कोकिला भी कहा जाता है फ्रेंड्स। तो याद रखना फ्रेंड्स, यहाँ पर ये उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री भी थी और साथ ही साथ देश की भी पहली महिला मुख्यमंत्री बनने का गौरव प्राप्त हुआ इनको, दोनों को। नेक्स्ट देखिए, स्वतंत्रता के बाद राज्य विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में 5 स्टार मार्क कर लेना और एग्जाम में ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। स्वतंत्रता के बाद राज्य के प्रथम विधान परिषद अध्यक्ष कौन बने? चंद्रभाल।
उत्तर प्रदेश इलाहाबाद उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? सर वाल्टर मॉर्गन। नाम याद रखना फ्रेंड्स। अब भौगोलिक स्थितियाँ देख लेते हैं उत्तर प्रदेश की। तो फ्रेंड देखिए, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। भारत के कुल क्षेत्रफल का seven point three three percent. अक्षांश रेखा की बात की जाए तो साढ़े तेईस, तेईस डिग्री बावन उत्तरी अक्षांश से तेईस डिग्री अट्ठाईस उत्तरी अक्षांश। और देशांतर की बात की जाए तो सतहत्तर डिग्री तीन से पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री थर्टी नाइन पूर्वी देशांतर। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, पूर्व से पश्चिम राज्य की लंबाई कितनी है? तो 650 किलोमीटर जो है पूर्व से पश्चिम इसकी राज्य की लंबाई आप मैप में देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश की जो है उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है फ्रेंड्स? तो वो है 240 किलोमीटर, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि जो पूर्व से पश्चिम की लंबाई यहाँ से यहाँ तक हो जाएगी ये 650 किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो है 240 किलोमीटर। देखिए फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश देश का चौथा सबसे बड़ा राज्य है, जबकि राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। और आबादी में उत्तर प्रदेश देश का सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है, यानी पॉपुलेशन वाइज फर्स्ट है और एरिया वाइज फोर्थ नंबर पर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, राज्य की सीमाएँ टोटल नौ राज्यों के स्पर्श करती हैं, जिसमें से आठ टोटल राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश है। ये आप फोटो में देख सकते हैं फ्रेंड्स। उत्तर प्रदेश के साथ सर्वाधिक सीमा वाला राज्य कौन सा है? तो मध्य प्रदेश जो है सर्वाधिक सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश के साथ सबसे छोटी सीमा वाला राज्य कौन सा है? वह है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैप में भी आप देख सकते हैं। राज्य का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है फ्रेंड्स? तो बलिया है फ्रेंड्स, राज्य का सबसे पूर्वी जिला है। आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये जो जिला है ये बलिया जिला है, जो ब्लैक कलर में आप देख सकते हैं। और राज्य का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? वो है शामली। यहाँ पे आप मैप में देख सकते हैं, ये शामली जो है सबसे पश्चिमी जिला है। राज्य का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? वो है सहारनपुर फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप मैप में देख सकते हैं यहाँ पर ये रहा सहारनपुर, ठीक है। और राज्य का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? तो वो है सोनभद्र। ये आप यहाँ पर ये सोनभद्र को देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैंने आपको यहाँ पर कोशिश की है कि मैप के माध्यम से समझाऊं ताकि आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर रहे। नेक्स्ट देखिए, राज्य का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल में कौन सा है? तो लखीमपुर खीरी है फ्रेंड, जिसका कि सात हज़ार सात, सात हज़ार छः सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर इसकी टोटल जो है एरिया है। तो सबसे बड़ा जिला राज्य का कौन सा है फ्रेंड्स? वो है लखीमपुर खीरी, ठीक है। तो आप ये फोटो में देख सकते हैं, यह रहा लखीमपुर। और राज्य का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल में हापुड़ है फ्रेंड, जिसका छः सौ छः सौ साठ वर्ग किलोमीटर इसकी टोटल एरिया है। सहारनपुर की सीमा से तीन राज्य जुड़ते हैं, कौन कौन से फ्रेंड्स? हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। तो यहाँ पर जो आप सहारनपुर देख रहे हैं, इससे जो है फ्रेंड्स ये हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड तीन राज्य जो है टच होते हैं सहारनपुर से।
नेक्स्ट देखिए, राज्य में कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं टोटल? नौ हैं। राज्य में बहने वाली प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी है? गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती और घाघरा। राज्य की सबसे लंबी नहर प्रणाली कौन सी है? वो है शारदा नहर। उत्तर प्रदेश का यह जिला तीन तरफ़ से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। तो ललितपुर जो है फ्रेंड्स, ये तीनों तरफ़ से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं ललितपुर को यह रहा, ये तीन साइड से, यानी यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, तीनों साइड से एमपी से घिरा हुआ है। उत्तर प्रदेश के कुछ हम प्रमुख संस्थान देख लेते हैं। देखिए, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान यूपी में कहाँ स्थित है? लखनऊ में है। फिर राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कहाँ है? कानपुर में है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? ये कानपुर में है फ्रेंड्स। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? इज्जत नगर बरेली में स्थित है। भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? झांसी में है। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा में स्थित है। तो फ्रेंड्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपी के प्रमुख संस्थान एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनते हैं। देखिए, कुछ प्रमुख ऊर्जा से रिलेटेड हम देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद का गठन कब हुआ? 1959 में। राज्य में कुल विद्युत उत्पादन का क्रम कैसा है? तो सबसे पहले ताप विद्युत, फिर जल विद्युत, परमाणु विद्युत और सौर विद्युत। उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी। प्रदेश में एनटीपीसी की गैस आधारित ताप विद्युत परियोजना कौन सी है? तीन है, औरैया, आंवला और दादरी। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, पूरा मैं यहाँ पर जीके कवर करूंगा यूपी का शॉर्ट में, और काफ़ी जो है निचोड़ रहेगा आपके लिए ये पूरा। उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी तापी परियोजना कौन सी है? हरदुआगंज थर्मल पावर स्टेशन, जो कि 1942 में स्थापित हुई थी। प्रदेश में एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र की स्थापना कहाँ पर हुई है? नरौरा बुलंदशहर में उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा विकास का अभिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरासी में। फिर फ्रेंड्स देखिए, खनिज पदार्थों से रिलेटेड देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। खनिज संसाधनों की दृष्टि से यूपी, खनिज संसाधनों की दृष्टि से यूपी एक ऐसा राज्य है, तो ये निम्न मध्य श्रेणी का राज्य है। उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा कोयला भंडार कौन सा है? सोनभद्र है। राज्य में तांबे का भंडार कहाँ पर है? सोनराई ललितपुर में है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परिवहन और संचार देख लेते हैं फ्रेंड्स। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के मामले में देश में राज्य का स्थान कौन सा दूसरा है, और महाराष्ट्र लगभग 18,000 किलोमीटर की कुल लंबाई के साथ पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश राज्य राजमार्ग प्राधिकरण का गठन कब हुआ? 2004 में हुआ था। यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? 2001 में। राज्य का सबसे लंबा नेशनल राजमार्ग यानी कौन सा है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग एनएच, राष्ट्रीय राजमार्ग 19। फ्रेंड्स, इसका पुराना नाम है एनएच टू यानी जीटी रोड।
देश का सबसे लंबा ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे कौन सा है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, जिसकी लंबाई है टोटल तीन सौ चालीस दशमलव आठ किलोमीटर। एक उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। उत्तर प्रदेश राज्य सेतु निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। Lucknow metro rail corporation limited का गठन कब हुआ? दो हज़ार तेरह में। लखनऊ मेट्रो वाणिज्यिक परिचालन शुरू हुआ था पाँच सितंबर दो हज़ार सत्रह से, तो याद रखना फ्रेंड्स। रेलवे सुरक्षा आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में है रेलवे सुरक्षा आयोग का मुख्यालय। राज्य में पहली रेलगाड़ी मार्च अठारह सौ उनसठ में चलाई गई थी प्रयागराज से कानपुर। राज्य में कुल रेल नेटवर्क कितना है? तो नौ हज़ार एक सौ सड़सठ किलोमीटर देश में पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश राज्य में बस परिवहन सेवा पंद्रह मई उन्नीस सौ सैंतालीस को शुरू हुई थी। कहाँ से कहाँ तक? लखनऊ से बाराबंकी। पूर्वांचल एक्सप्रेस वे की लंबाई कितनी है? तीन सौ चालीस दशमलव एट टू किलोमीटर लगभग। लखनऊ दूरदर्शन कार्य प्रारंभ हुआ था सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर से। नेक्स्ट है, अयोध्या से जनकपुर यानी नेपाल के बीच बस सेवा कब शुरू हुई? मई दो हज़ार अठारह में इसकी शुरुआत हुई थी। पैरा ट्रूपर्स ट्रेनिंग स्कूल कहाँ स्थित है यूपी में? आगरा में। आदित्य बिरला समूह ने निजी हवाई अड्डा कहाँ विकसित किया? तो म्योरपुर सोनभद्र में। भारत का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल बनकर तैयार हो गया है, तो ये राहुलपुर वाराणसी में जो है भारत का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल बनकर तैयार हुआ है। उत्तर प्रदेश में लखनऊ आकाशवाणी यानी ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? दो अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस को। भारत में पहली हवाई डाक सेवा शुरू कब हुई थी? इलाहाबाद से नैनी के बीच में, वर्तमान में प्रयागराज है। नेक्स्ट देखिए, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी कहाँ स्थित है? फुर्सतगंज अमेठी में जो है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी स्थित है। अब जनगणना देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्रेंड्स, यहाँ से भी प्रश्न जरूर बनते हैं एग्जाम में। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या है उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस, देश की देश की कुल जनसंख्या का sixteen point five one percent. राज्य की कुल जनसंख्या में पुरुषों का प्रतिशत कितना है? Fifty two point two nine percent. राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? Forty seven point seven one percent. राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो seventy seven point seven three percent. राज्य की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो twenty two point two seven percent. सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो नंबर वन पर प्रयागराज, फिर मुरादाबाद, फिर गाजियाबाद। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला महोबा, चित्रकूट और हमीरपुर। मैंने यहाँ पर तीन तीन ले लिए हैं साथियों, ताकि एग्जाम में डिटेल में पूछ ले तो आप गलती ना करें, इसलिए मैंने यहाँ पर एक नहीं तीन तीन लिए हैं। ऐसे भी आगे मैं आपको बताऊंगा। देखिए जनसंख्या घनत्व देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है? आठ सौ उनतीस प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर। दो हज़ार दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान जनसंख्या घनत्व में वृद्धि कितनी हुई? एक सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले अवरोही क्रम में कौन से हैं? तो देखिए गाजियाबाद, वाराणसी, फिर लखनऊ।
सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले जिले आरोही क्रम में तो ललितपुर, सोनभद्र और हमीरपुर हैं। साक्षरता दर देखते हैं, उत्तर प्रदेश में कुल साक्षरता कितना है? 67.72%, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता कितना है फ्रेंड्स? 77.30%, ठीक है। और उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता कितनी है? 57.20%। 2001 से 11 के दौरान औसत साक्षरता में वृद्धि कितनी हुई? 11.36%। पुरुष और महिला साक्षरता के बीच अंतर कितना है? 20.10%। सर्वाधिक साक्षरता वाले जिले कौन से? गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, कानपुर और औरैया, ठीक है। सर्वाधिक साक्षरता वाले जिले हैं, यानी सर्वाधिक साक्षर है गौतम बुद्ध नगर के लोग। न्यूनतम साक्षरता वाले जिले पुरुष साक्षरता का समान क्रम इसमें श्रावस्ती, बहराइच और बलरामपुर। लिंगानुपात देखते हैं, उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात कितना है 2011 की जनगणना के अनुसार? तो 912 है। भारत का लिंगानुपात 943 है, ठीक है, याद रखिए। तो उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात कितना? 912 और भारत का कितना? 943। देखिए 2001 से 11 के दौरान उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात कितना बढ़ा है? 14 अंक। सर्वोच्च लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं फ्रेंड्स? तो जौनपुर इसका 1024 है, आजमगढ़ का 1019, देवरिया का 1017 है। न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले बढ़ते क्रम में कौन से? तो गौतम बुद्ध नगर आठ सौ इक्यावन, हमीरपुर एवं बागपत के आठ सौ इकसठ, कानपुर नगर और बांदा और मथुरा का आठ सौ तिरसठ है। बाल लिंगानुपात देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश का बाल लिंगानुपात है 902, 2001 में बाल लिंगानुपात 916 था, ठीक है। तो देखिए बाल लिंगानुपात में जीरो से छह वर्ष के आयु समूह इसमें शामिल होते हैं। राज्य में उच्चतम और न्यूनतम बाल लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं? तो उच्चतम है बलरामपुर का और निम्नतम जो है साथियों वो है बागपत का, ठीक है। अनुसूचित जाति का देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है? 20.69% है। देश में अनुसूचित जातियों की सर्वाधिक संख्या वाला राज्य कौन सा है? यूपी है फ्रेंड्स, यहाँ पर सर्वाधिक अनुसूचित जातियों वाला संख्या रहता है 16.6%। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा? सीतापुर है, ठीक है। सबसे कम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? वो है बागपत। सारे डाटा याद रखिएगा फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ये पूरा मैं UP GK यहाँ पर आपको निचोड़ पूरा खत्म करूंगा। अनुसूचित जनजाति देख लेते हैं, तो उत्तर प्रदेश में कुल जनसंख्या में अनुसूचित जातियों का जनजातियों का प्रतिशत कितना है, यानी एसटी का 0.6%। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र। सबसे कम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? बागपत। उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाति विहीन जिले कौन से हैं? तो अयोध्या और जालौन, यहाँ पर एसटी जो है जनसंख्या बिल्कुल नहीं है। झुग्गी जनगणना देख लेते हैं, तो देश की कुल मलिन बस्ती आबादी में यूपी का स्थान कौन सा है? चौथा है। 2011 की जनगणना में देश की कुल जनसंख्या में झुग्गी झोपड़ियों का आबादी कितनी है? 9.5%। राज्य में सर्वाधिक मलिन बस्ती आबादी वाले जिले मेरठ, आगरा और कानपुर नगर।
राज्य की कुल जनसंख्या में झुग्गी झोपड़ी आबादी का प्रतिशत है 3.12 परसेंट। अब देख लेते हैं उत्तर प्रदेश का सांस्कृतिक विविधता, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑल एग्जाम्स के लिए। यहाँ से प्रश्न जरूर बनते हैं एग्जाम में। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में आधुनिक चित्रकला की शुरुआत कब हुई? बीसवीं शताब्दी से। अमीर खुसरो का जन्म स्थान कहाँ है? पटियाली कासगंज में। नेक्स्ट है, तबला और सितार के आविष्कारक कौन है? अमीर खुसरो। बड़ा ख्याल प्रचारक सुल्तान हुसैन शार्की जौनपुर। संगीत से लखनऊ घराने का स्वर्णयुग तो नवाब वाजिद अली शाह का काल। बिस्मिल्लाह खान और मुमताज खान सहनाई वादक हैं, बनारस घराने से हैं ये। फिर देखिए, बिंदादीन कोदऊ सिंह कोदऊ सिंह, खुर्शीद अली खां, शंभू महाराज, बिरजू महाराज का संबंध किससे है? याद रखिएगा लखनऊ घराने से। यहाँ से एक प्रश्न तो एग्जाम में जरूर बनता है फ्रेंड्स। फिर नेक्स्ट देखिए, फिर नेक्स्ट है हमारा छोटी मैना बड़ी मैना, रसूलन बाई, सरस्वती देवी, विद्याधरी की देवी, विद्याधारी की देवी, मोती केसर आदि ठुमरी टप्पा गायक हैं ये, बनारस घराना, ठीक है। फिर देखिए, झूला, होरी, फाग, लंगुरिया और रसिया लोकगीत किससे संबंधित है? फ्रेंड्स ये ब्रज क्षेत्र से संबंधित है। संस्कार गीत, सोहर, नाटक, कव्वाली का विशेष क्षेत्र है, ये अवध क्षेत्र जो है विशेष क्षेत्र है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? कथक है फ्रेंड्स। कथक नृत्य के जनक माने जाते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा ठाकुर प्रसाद। जौनपुर के कहारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? चौरसिया नृत्य। कथक के लिए प्रसिद्ध घराने कौन से हैं? तो लखनऊ और वाराणसी जो है कथक के लिए बहुत प्रसिद्ध घराने हैं। उत्तर प्रदेश में लोक रंगमंच नाटक रामलीला, रासलीला और नौटंकी। उत्तर प्रदेश में लोक रंगमंच नाटक है फ्रेंड्स, इनका नाम याद रखिए, रामलीला, रासलीला और नौटंकी। कालिंजर किला उत्तर प्रदेश ये बांदा में स्थित है, ठीक है। फिर देखिए गंगा महोत्सव, गंगा दशहरा कहाँ होता है? वाराणसी और प्रयागराज में। राज्य के तीन स्मारक विश्व धरोहर में कौन कौन से शामिल हैं? फतेहपुर सीकरी, आगरा किला और ताजमहल। मुगल काल में मुस्लिम शिक्षा का मुख्य केंद्र कौन सा था? आगरा था। कन्नौज भाषा का क्षेत्र कौन सा है? तो कन्नौज, फर्रुखाबाद, शाहजहांपुर, पीलीभीत, कानपुर नगर, इटावा, औरैया, कानपुर देहात। फतेहपुर सीकरी जो आगरा में है स्थित प्रमुख पर्यटक स्थल है। बुलंद दरवाजा, बीरबल महल, सलीम चिश्ती की दरगाह, जोधाबाई का महल, जामा मस्जिद, दीवान प्रथम, खास पंचमहल, मरियम महल। तुलसी स्मारक, तुलसी जन्मस्थान, तुलसी जन्मस्थान और तुलसी स्मारक राजापुर चित्रकूट में है। सूफी संत हाजी वारिस अली शाह का मकबरा कहाँ है? देवा शरीफ बाराबंकी में। देवगढ़ के दशावतार मंदिर गुप्तकालीन और इकतीस जैन मंदिर माता टीला राजघाट बांध है ललितपुर में। ये सारे ललितपुर में, ठीक है।
श्रृंगी ऋषि मंदिर कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? तो याद रखिएगा श्रृंगारी रामपुर फर्रुखाबाद में। निजामुद्दीन औलिया का जन्म हुआ था बदायूं में। अकबर के नवरत्नों में उत्तर प्रदेश के थे तो राजा राजा टोडरमल जो है उत्तर प्रदेश के थे, ठीक है। शिक्षा से रिलेटेड जीके बहुत इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्यासी में लखनऊ में। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बयासी में प्रयागराज में। प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया, राइट आंसर है 2001 में। उत्तर प्रदेश राज्य उच्च शिक्षा परिषद की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पंचानवे में। साक्षर भारत कार्यक्रम मिशन कब शुरू किया गया? 2009 में। राज्य में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? टोटल छह हैं, यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात हो रही है। सामान्य चार सामान्य है, एक कृषि है और एक विमानन है। राज्य का सबसे पुराना यूनिवर्सिटी कौन सा है? प्रयागराज यूनिवर्सिटी, प्रयागराज उन्नीस अठारह सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स। अर्थव्यवस्था से रिलेटेड देखते हैं तो औद्योगिक विकास की दृष्टि से राज्य का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? पश्चिमी क्षेत्र है। औद्योगिक विकास की दृष्टि से सबसे कम विकसित क्षेत्र है बुंदेलखंड। राज्य में कृषि के बाद सबसे अधिक रोजगार देने वाला उद्योग कौन सा है? हथकरघा कुटीर उद्योग। नेक्स्ट देखिए, उत्तर प्रदेश हस्तशिल्प प्रोत्साहन नीति लागू हुई थी 2014 में। खेल का सामान आगरा और मेरठ में बहुत प्रसिद्ध है। कालीन और गलीचा उद्योग विकसित है तो भदोही, मिर्जापुर, आगरा और वाराणसी में। विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ? 1975 में। उत्तर प्रदेश खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन कब हुआ? 1960 में। भारत एवं यूपी की पहली महिला पहली चीनी मिल 1903 में स्थापित हुई थी, कहां पर? प्रतापपुर देवरिया में। मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना का आरंभ कब हुआ था? शुभारंभ 2017 में। राज्य में किसान समृद्धि आयोग का गठन कब किया गया? 2017 में। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ कब हुआ था? 25 अक्टूबर 2019 को। उत्तर प्रदेश और शहरों के जिलों के नाम उपनाम देख लेते हैं। देखिए, लकड़ी की नक्काशी का शहर कहा जाता है सहारनपुर को, मिनी पंजाब कहा जाता है पीलीभीत को, शरबत नगर कहा जाता है मुजफ्फरनगर को, कालीन उद्योग कहा जाता है शाहजहांपुर को, युद्ध क्षेत्र शहर कहा जाता है फतेहपुर को, कैफी आजमी नगर कहा जाता है आजमगढ़ को। नवाबों का शहर, बागों का शहर, आमों का शहर, नजाकत नफसत का शहर लखनऊ, हरदोई शहर नगर हरदोई, संगम शहर, कुंभ शहर, तीर्थराज प्रयागराज को कहा जाता है, सिराज हिंद जौनपुर को, ज्योतिबा फुले नगर अमरोहा को, चंद्रशेखर आजाद नगर उन्नाव को और कटहेर कटेहर क्षेत्र बिजनौर को। अब देख लेते हैं अधिकतम वन क्षेत्र वाले जिले। सोनभद्र में देखिए लखीमपुर खीरी, मिर्जापुर और पीलीभीत। यहाँ पर मैंने चार चार ले लिए, सर्वाधिक जो है सोनभद्र में है, याद रखिए, सोनभद्र याद रखिएगा। न्यूनतम जो है संत रविदास नगर में भदोही में 3.12 है और फिर मऊ, ठीक है, न्यूनतम जो है, फिर मैनपुरी, संत कबीर, फिर देवरिया, ठीक है।
सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले जिले कौन से? सोनभद्र हैं। वन परसेंटेज के हिसाब से सोनभद्र में सर्वाधिक है, फिर चंदौली, पीलीभीत और मिर्जापुर। न्यूनतम वन परसेंट वाले जो हैं संत रविदास नगर, भदोही, मैनपुरी, देवरिया और बदायूं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर UP GK का कंप्लीट जो है वो शॉर्ट में बहुत सी चीज़ें कवर की। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके फ्रेंड्स बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाले सारे नोटिफिकेशन मिल सके इसी तरीके से। और आप हमारी 5000 ऑनलाइनर साइंस की पीडीएफ परचेस कर सकते हैं, ठीक है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ये व्हाट्सएप नंबर है मेरा। Thank you so much. Class कैसी लगी एक फीडबैक जरूर बताइएगा और नेक्स्ट कौन सा टॉपिक चाहिए वो भी आप बता दीजिए, मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा। जय हिंद, जय भारत।